Hello everyone, nature favour lab के लिए एक और कमाल की वीडियो। बहुत सारे लोगों को मेरी मछलियाँ देखना पसंद है और मेरा fish pond उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने अपने fish pond को टेरिस पर रखा है और ये काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो हो रहा है। इसमें मछलियाँ जितनी मैंने डाली हैं वो भी ब्रीडिंग कर रही हैं, वो भी बच्चे दे रही हैं और जो इसमें मैंने प्लांट लगाया है वो भी अच्छे से ग्रो हो रहा है। तो इन सभी के बारे में मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, बीच से छोड़िएगा मत और छोड़कर वीडियो को किसी ऐसी वीडियो पे मत चले जाइएगा जहां पर बस आपको बेवकूफ़ बनाया जाता है। मैं आज अपने fish pond को साफ़ करने वाला हूँ और उसके साथ साथ मैं अपनी मछलियों के बारे में भी आपको बताऊंगा, तो आप इस वीडियो में बने रहिएगा। और अगर आपको कुछ क्वेश्चन पूछना है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं मछलियों के बारे में या फिर इस pond के बारे में। मैं अपना pond इसलिए साफ़ कर रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर एक गिरगिट गिर गया है। आप यहाँ पर देखिए, ये गिरगिट इसके अंदर गिर गया है, जिस वजह से हमारा ये pond पूरी तरीके से गंदा हो गया है। इसने सभी पौधों को तोड़ दिया है और नीचे जितनी भी मछलियाँ हैं उनको भी डिस्टर्ब कर दिया है और, और पानी को भी गंदा कर दिया है। तो मैं इस pond को अभी साफ़ करने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले हम इस गिरगिट को बाहर निकाल देते हैं। ये गिरगिट अभी हेल्दी है, इसको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुआ है। मेरे हिसाब से ये कुछ देर पहले ही इसके अंदर गिरा है, तो इसको अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ है। तो मैं जल्दी से इस लकड़ी की मदद से इसको बाहर निकाल देता हूँ। और अब आप देखिए, निकलते ही इस दीवार के पीछे चला गया है और मुझे उम्मीद है कि जल्दी यहाँ से भाग भी जाएगा। तो यहाँ से मैं अगले दिन वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि मछलियाँ स्ट्रेस में चली गई थी, तो मैंने उनको एक दिन का रेस्ट दिया। फिर उसके बाद आज मैं इस pond को साफ़ करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं इन प्लांट्स को बाहर निकाल लेता हूँ। तो मैं इन प्लांट्स का नाम आपको बता देता हूँ, ये है सल्वीनिया, इनका नाम है सल्वीनिया। ये एक वाटर प्लांट्स है, पानी में रहने वाले पौधे हैं। तो मैं इनको जल्दी से बाहर निकाल देता हूँ यहाँ से। और अब आप देखिए पानी कितना उसने गंदा कर दिया है उस गिरगिट ने। और मैंने इस छोटे से डब्बे के अंदर थोड़ा सा साफ़ पानी ले लिया है और अब मैं एक एक करके इस जाली से अपनी मछलियों को पकड़ूंगा और इस डब्बे के अंदर डाल दूंगा। ये पेंट का डब्बा है और मैंने इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर दिया था और इसमें साफ़ पानी भी लिया है, तो इन मछलियों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसमें। आप इस मछली को देखिए, ये प्रेग्नेंट है, इसके आप इसके पेट को चेक कर सकते हैं, ये काफ़ी फूला हुआ है। तो मैं जल्दी से एक एक करके इन सभी मछलियों को निकालता हूँ। ये थोड़ा सा लंबा काम है और इस पूरे काम को करने के लिए मुझे एक घंटे के आसपास टाइम लग गया था, लेकिन मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड करके जल्दी से दिखा दे रहा हूँ। मुझे इतना टाइम इसलिए लग गया क्योंकि इसमें बड़ी भी मछलियाँ और छोटी भी मछलियाँ हैं। हाँ, इसमें छोटी मछलियाँ हैं और इन छोटी मछलियों को मैंने ख़रीदा नहीं है, इन बड़ी मछलियों ने उन्हें जन्म दिया है। ये उनके बच्चे हैं और छोटी मछलियों को थोड़ा आराम से निकालना पड़ता है क्योंकि इनका साइज़ बहुत ही छोटा होता है और ये जाली में या फिर कहीं फंस सकती हैं, तो इस काम को धीरे-धीरे करना पड़ता है।
तो अब आप देखिए मैंने सभी मछलियों को निकाल दिया है और मैं एक दो बार चेक भी कर ले रहा हूँ कि शायद इसमें कोई मछली बचे ना। और इस पानी को मैं डालूँगा अपने पौधों के अंदर, जितने भी मेरे फ्रूटिंग प्लांट्स हैं, मेरे पास जितनी भी मछलियाँ हैं उनके गंदे पानी को मैं अपने पौधों के अंदर डालता हूँ। अगर आपको इसके बारे में जानना है मैं ऐसा क्यों करता हूँ तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अब आप इस डब्बे के अंदर देखिए मैंने इन मछलियों को निकाल लिया है और यहाँ पर आपको काफ़ी सारी बड़ी मछलियाँ और काफ़ी सारी छोटी मछलियाँ देखने को मिलेंगी। इनको मैंने इस छोटे से डब्बे में कुछ देर के लिए रखा है। तो मैंने अपने इस टब को अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया, आपको इसमें अब कोई गंदगी नहीं देखने को मिलेगी। और मैंने इसमें थोड़ा सा पत्थर और बीच में एक गमले को रखा है, ये टूटा हुआ गमला है। मैंने इसको यहाँ पर इसलिए रखा है क्योंकि मछलियों को छुपना पसंद होता है, तो इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर रखा है। तो चलिए अब मैं जल्दी से इसको पानी से भर देता हूँ। मैं नॉर्मल टैप वाटर इस्तेमाल कर रहा हूँ, नल का पानी। और पानी भरने के बाद अब मैं अपने इन पौधों को डाल देता हूँ। मेरे पास जितने भी सल्विनिया हैं मैं उन सबको तो नहीं डालूँगा, उनमें से कुछ जो हेल्दी हैं और जो टूटे हुए नहीं हैं उनको मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूँ और बाकी को मैंने हटा दिया है, साइड कर दिया है। और इसके बाद जितनी भी छोटी मोटी गंदगी है इन पौधों को डालने के बाद आई है उनको मैं निकाल देता हूँ। और अब बारी आती है अपनी मछलियों को डालने के लिए। तो चलिए अब हम अपनी मछलियों को इसके अंदर छोड़ देते हैं। तो हमारा fish pond अब रेडी हो गया है और ये अगले दिन मैं शूट कर रहा हूँ। एक दिन मैंने मछलियों को रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था और मैं अपनी मछलियों को दो दिनों के बाद खाना दे रहा हूँ। मैं अपनी मछलियों को ऑप्टिमम fish फूड देता हूँ। ये आपको किसी भी एक्वेरियम स्टोर पर मिल जाएंगे, जहाँ पर मछलियाँ मिलती हैं वहाँ पर आपको ये मिल जाएंगे। और हाँ, मैंने तो अपनी मछलियों का नाम आपको बताया ही नहीं। मैंने अपने इस टब के अंदर मौली मछलियाँ रखी हैं, मौली फिशेज, और कुछ गपी फिशेज को भी रखा है, गपी मछलियों को भी इसके अंदर मैंने रखा है। ये मछलियाँ बिना हीटर और फिल्टर के भी ज़िंदा रह सकती हैं। तो आप भी चाहें तो इन मछलियों को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इनके वजह से जो आपका गार्डन है वो और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। और इस तरीके का pond बनाना ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है, आप काफ़ी आसानी से कम खर्चे में इसको बना सकते हैं। और अगर आपको कुछ पूछना है या मछलियों के बारे में या fish pond के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर आपको मेरी मछलियाँ पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। और जिनको भी फिशेज़ पसंद है, मछलियाँ पसंद है या फिर गार्डनिंग करना पसंद है, उनके साथ ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आपको मुझसे बातें करनी है या फिर मुझसे कुछ पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम और Facebook page के थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं। दोनों दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, मैंने एक न्यू Facebook Group भी बनाया है तो उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उसको भी ज्वाइन करना मत भूलिएगा। और साथ ही आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालूँ तो आप वो देख पाएँ। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.